TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canadian सूबे ओंटेरियो में ओमिक्रॉन फैलने लगा। सूबे में कोरोना वायरस की नई किस्म के 11 केसेस सामने आ गए। ओमिक्रॉन के तीन केसेस टोरंटो में रिपोर्ट हुए। टोरंटो में शदीद बर्फबारी का इम्कान। इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से जनूबी ओंटेरियो के लिए वार्निंग जारी कर दी गई। माहिरीन की शहरियों को दौरान ड्राइविंग एहतियात का मशवरा। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी, सत्रह लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ इक्यासी से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। मरीज़ों की मजमूई तादाद अट्ठारह लाख दो हज़ार तीन सौ उनसठ तक जा पहुँची। डेमोक्रेसी इजलास में गैर जमहूरी कुव्वतों पर अमरीकी पाबंदियों का इम्कान। अमरीकी महकमा ख़जाना इस हफ्ते इजलास के मौके पर सिलसिलावार पाबंदियाँ आयद करेगा। ऐसे लोगों को निशाना बनाया जाएगा जो जमहूरियत को नुकसान पहुँचाते हैं। तुर्की के सदर तैयब रजब उर्दवान पर कातलाना हमले की साजिश नाकाम बना दी गई। तैयब उर्दवान की सिक्योरिटी पर मामूर गाड़ी में बम नस्ब किया गया था। दुनिया भर में छत्तीस करोड़ बासठ लाख पंद्रह हज़ार दो सौ इक्यासी अफराद मुतासर। भारत एक ही ख़ानदान के नौ अफराद ओमिक्रॉन का शिकार। मूजी वायरस से अमवात बावन लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ एक हो गई। हेडलाइंस आपने जानी और अब ख़बरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में कोरोना वायरस की नई ख़तरनाक किस्म ओमिक्रॉन ने हुक्काम को तशवीश में मुब्तला कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस की नई खतरनाक किस्म ओमिक्रॉन ने हुक्काम को तशवीश में मुब्तला कर दिया। सूबे में ओमिक्रॉन के 11 केसेस सामने आ चुके हैं, जिनमें तीन केसेस टोरंटो में सामने आए हैं। एक न्यूज़ रिलीज में टोरंटो पब्लिक हेल्थ टीपीएच ने कहा कि तीन में से दो रिहायशी, जिनमें डेल्टा वेरिएंट B one one five two nine पाया गया, उनमें से एक नाइजीरिया के सफ़र से वापस आया था, जबकि दूसरे ने स्विट्जरलैंड का सफ़र किया था। टीपीएच के केस और कॉन्टैक्ट मैनेजमेंट टीम फ़िलहाल उन केसेस का जायज़ा ले रही है और आइसोलेशन और टेस्टिंग के अलावा करीबी राब्तों की शनाख्त के लिए हिदायत फराहम कर रही है। माहिरीन का कहना है कि ओमिक्रॉन के बारे में अभी तक बहुत से हक़ाइक़ नामालूम हैं। वो इस बारे में फ़िक्रमंद हैं कि किस तरह यह किस्म तेज़ी से फैल रही है, ख़ासतौर पर जनूबी अफ्रीका में। दूसरी जानिब टोरंटो के स्कूलों में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस ने बच्चों की सेहत के बारे में सवालात।
उठा दिए हैं। टोरंटो पब्लिक हेल्थ हुक्काम का कहना है कि टोरंटो के एक और school Wilkinson junior public school में तलबा और स्टाफ में कोरोना के वायरस की मौजूदगी के इंकशाफ के बाद स्कूल को बंद कर दिया गया। इस सिलसिले में महकमे ने मजीद तफसीलात जारी नहीं की, ताहम हुक्काम का कहना है कि ऐसा हिफाजती इकदाम के तौर पर किया गया है और तिबी छानबीन के बाद स्कूल को दोबारा खोल दिया जाएगा।
इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो के लिए बर्फबारी की वार्निंग जारी की गई है। महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि शदीद मौसमी सूरत हाल ड्राइवर्स के लिए मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो के लिए बर्फबारी की वार्निंग जारी की गई है। महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि शदीद मौसमी सूरत हाल ड्राइवर्स के लिए मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। शदीद बर्फबारी के पेश नज़र शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दिया गया है। महकमा मौसमियात ऑन्टेरियो ने ऐलान किया है कि टोरंटो और जी टी ए के इलाकों में पीर और मंगल के दिन शदीद सर्दी और बर्फबारी का इम्कान है। महकमे ने इस सिलसिले में एक खसूसी एलामिया जारी करते हुए कहा है कि हिल्टन, पील और ओटावा में भी जमा देने वाली सर्दी और बर्फबारी होगी। ऑन्टेरियो के शुमाली इलाकों, पिपरी साउंड और बारी के इलाकों में भी पंद्रह सेंटीमीटर तक बर्फबारी पड़ने का इम्कान है। हुक्काम का कहना है कि अगले हफ़्ते तक 50 से 70 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से तेज़ हवाएँ भी चलेंगी। शहरियों को हिफाजती इकदाम का ख्याल रखने की हिदायत की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मंगल के रोज़ धूप निकलेगी, ताहम दर्जा हरारत मजीद कम हो जाएगा।
कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ अड़सठ है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद अठारह लाख दो हज़ार तीन सौ उनसठ तक पहुँच चुकी है, जबकि हलाकतें उनतीस हज़ार सात सौ सत्तावन हो गई। मुल्क भर में सत्रह लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ इक्यासी से जायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद छः लाख इक्कीस हज़ार दो सौ साठ तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद दस हज़ार सोलह है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ अड़सठ है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार पाँच सौ पिचासी तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में तीन लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ बानवे अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि तीन हज़ार दो सौ अट्ठावन अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद दो लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ चौरासी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार तीन सौ इक्यावन है।
वाशिंगटन में होने वाली डेमोक्रेसी इजलास में गैर जमहूरी कुव्वतों पर पाबंदियाँ आयद किए जाने का इम्कान है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
वाशिंगटन में होने वाली डेमोक्रेसी इजलास में गैर जमहूरी क़ुव्वतों पर पाबंदियाँ आयद किए जाने का इम्कान है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान उन 110 ममालिक में शामिल है जिन्हें 9 से 10 दिसंबर के इजलास में मदऊ किया गया है, लेकिन इसकी जानिब से अभी तक शिरकत की तस्दीक नहीं की गई। अमरीकी मीडिया के मुख्तलिफ आउटलेट्स ने रिपोर्ट किया कि अमरीकी महकमा ख़जाना इस हफ्ते इजलास के मौके पर सिलसिलावार पाबंदियाँ आयद करेगा, जिनमें ऐसे लोगों को निशाना बनाया जाएगा जो जमहूरियत को नुकसान पहुंचाते हैं। इन पाबंदियों में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों और बदउनवानी में मुलव्विस अफराद को भी निशाना बनाया जाएगा। वाशिंगटन में एक तर्जुमान ने रिपोर्टर से बात करते हुए बताया कि महकमा ख़जाना ऐसे अफराद को नामजद करने के लिए मुतअद्दिद कार्रवाइयाँ करेगा जो दुनिया भर में जमहूरियत और जमहूरी इदारों को नुकसान पहुँचाने वाली बदनीयती की सरगर्मियों में मुलव्विस हैं, जिसमें बदउनवानी, जबर, मुनज़्ज़म जराइम और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ शामिल हैं। इसके अलावा महकमा ख़जाना बदउनवानों की हौसला अफजाई करने वाली खामियों को दूर करने के सिलसिले में भी इकदामात का ऐलान करेगा। वाशिंगटन के एक think tank Carnegie Endowment for International Peace ने कहा कि बाइडन इंतज़ामिया ने इजलास में हुकूमतों को मदऊ करते हुए सबकी शमूलियत के नुक्ता नज़र का इंतखाब किया, जिनको मदऊ किया गया कि उनमें लिबरल जमहूरियतें, कमज़ोर जमहूरियतें और आमराना खसूसियात वाली रियासतें भी शामिल हैं। U S Freedom House Index for Democracies ने मदऊ किए गए सतहत्तर ममालिक को आज़ाद या मुकम्मल जमहूरी रियासत करार दिया, जबकि तीन को जुज़वी आज़ाद करार दिया गया, जबकि एंगोला, कांगो और इराक को गैर आज़ाद के दर्जे में रखा गया। दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी वाली जमहूरियत भारत पाकिस्तान के साथ 2021 में आज़ाद हैसियत से जुज़वी तौर पर आज़ाद के दर्जे पर गिर गया है।
तुर्की के सदर तैयब रजब उर्दवान पर कातलाना हमले की साजिश नाकाम बना दी गई। तैयब उर्दवान की सिक्योरिटी पर मामूर गाड़ी में बम नस्ब किया गया था। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान पर कातलाना हमले की साजिश नाकाम बना दी गई। तुर्क मीडिया के मुताबिक सदर तैयब उर्दवान पर सूबा सीरत के दौरे के मौके पर हमले का मंसूबा बनाया गया था, जिसे बर वक्त कार्रवाई करके नाकाम बना दिया गया। गुज़िश्ता शब तुर्की के शहर सीती में होने वाली रैली पर हमले की कोशिश की गई थी और तैयब उर्दवान की सिक्योरिटी पर मामूर गाड़ी में बम नस्ब किया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक एक रिमोट कंट्रोल बम पुलिस वैन के साथ नस्ब किया गया था। बम डिवाइस को फ़आल होने से पहले ही ड्यूटी पर तैनात पुलिस एहलकारों ने नाकाम बना दिया।
भारतीय रियासत राजस्थान के शहर जयपुर में एक ही ख़ानदान के नौ अफराद आलमी वबा कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रोन का शिकार हो गए, जिसके बाद भारत में ओमिक्रोन वेरिएंट के केसेस की तादाद इक्कीस हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद छब्बीस करोड़ बासठ लाख पंद्रह हज़ार दो सौ इक्यासी तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात बावन लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ एक हो गई, जबकि तेईस करोड़ अट्ठानवे लाख बासठ हज़ार चार सौ सत्तासी कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क में ओमिक्रॉन वायरस के मजीद पाँच केसेस रिपोर्ट हो गए। अमरीका सफ़र के लिए एक दिन पहले कोरोना टेस्ट कराना लाजमी करार दे दिया गया है। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक आठ लाख आठ हज़ार सात सौ तिरसठ अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ निन्यानवे लाख उनहत्तर हज़ार आठ सौ छप्पन हो चुकी है। भारतीय रियासत राजस्थान के शहर जयपुर में एक ही ख़ानदान के नौ अफराद आलमी वबा कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रॉन का शिकार हो गए हैं, जिसके बाद भारत में ओमिक्रॉन वेरिएंट के केसेस की तादाद इक्कीस हो गई। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ सैंतीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ छियालीस लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इकसठ मरीज सामने आ चुके हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात सतहत्तर हज़ार आठ सौ तीस तक जा पहुँची, जबकि केसेस नवासी लाख एक हज़ार एक सौ सत्रह हो चुके हैं। ईरान में कोरोना वायरस से कुल अमवात की तादाद एक लाख तीस हज़ार नौ सौ अट्ठासी हो गई, जबकि इसके कुल केसेस इकसठ लाख चौंतीस हज़ार चार सौ पैंतीस हो गए। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में साठवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार आठ सौ चवालीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख उनचास हज़ार नौ सौ बारह तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.